Welcome to Krishna study point. प्यारे बच्चों, trigonometry की पार्ट सेकंड वीडियो है आपके सामने और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ तो पाइथागोरस थ्योरम को प्रूफ करने के लिए सवाल, उसमें कुछ चेंजेस जो भी एब्सेंट चीज़ें होंगी, जो तीन साइड में से कोई भी एक या दो भुजा जो नहीं दी हुई उसको कैसे फाइंड करेंगे और साथ ही साथ में उसको ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज में कैसे यूज़ करेंगे। लास्ट वीडियो में जो हमने सिखाया था उससे थोड़ा सा आगे का पार्ट है और फिर हम टेंथ क्लास की शुरुआत की कुछ एक्सरसाइजेस लेंगे जो त्रिकोणमितीय परिचय के रूप में चैप्टर है और क्लास इलेवेंथ वाले बच्चों के लिए भी ये देखने लायक चीज़ें हैं। चलिए, पाइथागोरस थ्योरम में हमने लास्ट टाइम पर प्रूफ किया था। पाइथागोरस थ्योरम में हमने बताया था आपको कि अगर कोई right angle triangle A B C है जिसमें एंगल बी 90 डिग्री है, तब ए सी का स्क्वायर यानी हाइपोटेनस का स्क्वायर या कर्ण का स्क्वायर शेष दो भुजाओं पर बने वर्गों के स्क्वायर्स के एडिशन के सम के इक्विवेलेंट होती है। A C square equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ओके, अब हम इसकी सहायता से कुछ क्वेश्चंस को प्रूव करेंगे जब हमें कोई साइड गिवन नहीं होगी। सपोज कीजिए पहला ही एक क्वेश्चन है, मान लीजिए ये सिक्स की दे रखी है, एट की दे रखी है, ये हमको फाइंड करनी है, यानी कर्ण हमें फाइंड करना है, ए बी सी हमको दे रखा है, तो हम कैसे फाइंड करेंगे? सिंपल ए सी का square equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। सॉल्व करेंगे ए बी का स्क्वायर यानी सिक्स का स्क्वायर, एट का स्क्वायर, सॉल्व करेंगे thirty six plus sixty four, ये हो गया हंड्रेड जो कि टेन का स्क्वायर होता है, और इधर अब तक चल रहा था ए सी का स्क्वायर और ए सी की वैल्यू आ गई टेन ऑन कंपेरिजन। क्लियर है वाली बात? तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, कोई भी एक साइड जो हमें गिवन नहीं होगी तीन साइडों में से, उन साइड उस साइड को हम पाइथागोरस थ्योरम की सहायता से निकाल सकते हैं। दूसरा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए एक दे रखी है थ्री और एक है फोर, या ये दे रखी है फाइव, अब हमको ये निकालनी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप अपने लिए रख लीजिए, आपको करना है। दूसरा एक और ले लेता हूँ मैं, थोड़ा सा ऐसे बना देता हूँ, कभी कभी टेढ़ा भी। ये थर्टीन का है, ये ट्वेल्व का है, ये फाइंड करनी है हमको, कैसे निकालेंगे। तो मान लीजिए मैंने इसको ए कहा, इसको बी कहा और ये सी कहा। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है सीधा सीधा कि बी सी का स्क्वायर। अब देखिए मैंने नेम बदल दिए यहाँ, इसीलिए आपके सामने कुछ चेंजेस आ सकते हैं। क्या बी सी कह दिया है, अभी इसमें क्या था ए सी था, तो नेम बदल दिए हैं, लेकिन हमें ध्यान रखना कर्ण कौन है इस वक्त, बी सी है, तो यानी हाइपोटेनस का स्क्वायर वो किसके इक्वल होगा, ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। तो ए बी का स्क्वायर हमें फाइंड करना है, बी सी हमें गिवन है, यानी थर्टीन का स्क्वायर ए बी का स्क्वायर हमको फाइंड करना है, प्लस ए सी का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो थर्टीन का स्क्वायर, ट्वेल्व का स्क्वायर इधर प्लस का है, ये इधर आकर के क्या होगा माइनस। थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्सटी नाइन, ये कितना होगा one forty four equals to A B का स्क्वायर। तो ए बी का स्क्वायर इक्वल्स टू कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, कितना आ जाएगा twenty five. One sixty nine में से वन फोर्टी फोर को घटा देंगे, तब ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी फाइव आ जाएगी, यानी फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, यानी ये वैल्यू आ गई आपकी फाइव की।
क्लियर है वाली बात? तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पाइथागोरस प्रमेय में की सहायता से जो एक साइड त्रिभुज की राइट एंगल ट्रायंगल की जो भी एक साइड गिवन नहीं होगी उसको हम फाइंड कर सकते हैं। और जब ये चीज़ें आ जाएंगी हमारे पास तो हम क्या कर सकते हैं, trigonometry के छः के छः जो ratio होते हैं उनको हम फाइंड कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल समझते हैं कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये मैंने रफ कर दिया है और आप लोग बेसिक मैथमेटिक्स के जो सीरीज़ है उसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, क्योंकि उसमें आपको कैसे स्क्वायर्स और कैसे क्यूब को लर्न और कहाँ तक करना है जो बहुत आवश्यक है वो सब आपको बताया गया। कोई एक ट्रायंगल है ए बी सी और इसमें मैंने ये सिक्स का ये एट का और फाइंड करना है साइन ए की वैल्यू, साइन सी की वैल्यू, कॉस ए की वैल्यू, टेन ए की वैल्यू। ठीक है, तो लास्ट वीडियोस में हमने आपको ये सारी चीज़ें बताई थी। साथ ही साथ में अब आप कुछ याद कर सकते हैं, या तो अगर आप इंग्लिश में याद कर रहे हैं तो, और अगर आप हिंदी में याद कर रहे हैं तो। ठीक है, लाल बट्टे कक्का हिंदी में, लाल बट्टे कक्का इंग्लिश में, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, या पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। काफ़ी सारी चीज़ें आप लोग बना सकते हैं। लाल बट्टे कक्का हिंदी के लिए यानी लंब, आधार, कर्ण और परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस। ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। इसमें लॉजिक क्या है, सबसे पहला है साइन के लिए, यानी sine theta is equal to आ जाएगा लंब बट्टे कर्ण, या यहाँ की बात करें तो ये साइन के लिए क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। ऐसे ही फिर अगला क्या है, कॉस के लिए है, क्या हो जाएगा कॉस के लिए, आधार बट्टे कर्ण, यानी कि बेस अपॉन हाइपोटेनियस। फिर अगला है टेन के लिए, तो टेन के लिए क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार, या यहाँ से देखें तो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। आप लोग कॉपी लेकर के बैठा करिए, वीडियो को देखते समय बार बार पॉज करिए और उसको लिखते चलिए। तो साइन थीटा यानी लंब बटे कर्ण यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ऐसे ही कॉस थीटा, ऐसे ही टेन थीटा, फिर इसके अपोजिट, और यहीं से शुरू हो जाएगा वन टू थ्री, फिर फोर फाइव सिक्स, इस तरीके से one two three four five six. अब टेन के बाद कौन आएगा, कॉट थीटा आएगा। कॉट के लिए क्या हो जाएगा, उल्टा, आधार बट्टे लंब, आधार बट्टे लंब, यानी कि base upon perpendicular, base upon perpendicular. ठीक है, ऐसे ही फिर कॉट के बाद आएगा सेक और फिर क्या आएगा कोसेक। ये दोनों आपको अपने आप लिखने हैं यहाँ से देखकर। क्लियर है वाली बात? तो ये आपको याद हो गया होगा। हिंदी से कोई पढ़ रहा है तो उसके लिए लाल बट्टे कक्का याद कर लेना है, और अगर इंग्लिश में आप कर रहे हैं तो पी बी पी यानी पाकिस्तान भूखा प्यासा अपॉन हिंदुस्तान हरा भरा, इस तरह से जैसे आप चाहो याद कर लीजिए। तो ये क्या है, पी फॉर परपेंडिकुलर है, बी फॉर बेस है और एच फॉर हाइपोटेनियस है यानी कर्ण है। क्लियर? तो और जो भी हिंदी वाले बच्चे हैं, मेरा एक बार फिर से विनम्र निवेदन आपसे, आप मैथमेटिक्स को इंग्लिश में ज़रूर पढ़ते चलिए, क्योंकि ट्वेल्थ के बाद मैथमेटिक्स आपको हिंदी में नहीं मिलेगा, इंग्लिश में ही आपको पढ़ना होगा।
ये क्वेश्चन है मेरे पास, इस साइड को गिवन नहीं है, यानी ये साइड मुझे पहले फाइंड करनी रहेगी। तो क्या करूंगा मैं सबसे पहले, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem ये आप लोग लिख लीजिएगा। फिर क्या करना है मुझे, ए सी का square equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो ए सी का स्क्वायर अभी अभी मैंने निकाल के दिखाया था, सिक्स का स्क्वायर एट का स्क्वायर कितना आ जाएगा, thirty six, sixty four, hundred, यानी ए सी की वैल्यू आ गई टेन। ओके, यानी पहले हमने जो साइड गिवन नहीं थी उसको फाइंड कर लिया बाय पाइथागोरस थ्योरम। अब क्या करना है, इन trigonometric रेशियोज को निकालना है। अभी अभी आपको फॉर्मूले जरूर लिखिएगा, जब भी आप शुरुआत करें तो शुरुआत में फॉर्मूले बार बार लिखिए। इससे क्या होगा, ये फॉर्मूले जब बार बार लिखेंगे अपने आप याद हो जाएंगे, स्वतः याद हो जाएंगे, आपको याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। क्या करना है, साइन ए की बात कर रहा हूँ, साइन ए का मतलब ये वाले एंगल की बात कर रहा हूँ। इस वाले एंगल के हिसाब से पहले तो साइन का फॉर्मूला क्या होता है, लंब बटे कर्ण या परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस मैंने लिखा। परपेंडिकुलर क्या आएगा इस एंगल ए के लिए, जिस एंगल की बात की जाती है उसके सामने वाली साइड क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। 90 डिग्री के सामने वाला क्या होगा, हाइपोटेनस होगा। तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि जो बी सी है वो परपेंडिकुलर है और ए सी जो है वो क्या है, हाइपोटेनस है। बी सी की लेंथ है एट और ए सी की लेंथ है ten. That is the right answer of this question. इसको काट भी सकते हैं तो टू फोर जा और टू फाइव जा। क्लियर। साइन सी की बात कर रहा हूँ, साइन सी का मतलब इस वाले एंगल की बात कर रहा हूँ। हाइपोटेनियस वही रहता है सेम, बस इन परपेंडिकुलर और बेस में चेंजेस आ जाता है। अब परपेंडिकुलर कौन हो जाएगा, ए बी परपेंडिकुलर हो जाएगा, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस फॉर्मूला वही है। बी सी की बजाय अब यहाँ कौन हो जाएगा, ए बी हो जाएगा और ए सी हो जाएगा। ए बी की वैल्यू क्या है, सिक्स बाई टेन, और इसको भी आप काट सकते हैं थ्री बाई फाइव। क्लियर है वाली बात। कॉस ए की बात कर रहा हूँ, कॉस ए, कॉस ए के लिए ये परपेंडिकुलर और ये बेस हो जाएगा, और ऐसे ही बेस ही हो जाएगा, हाइपोटेनियस ही हो जाएगा। फॉर्मूला क्या है कॉस के लिए, आधार बट्टे कर्ण यानी बेस अपॉन हाइपोटेनियस। बेस कितना है, सिक्स है, और हाइपोटेनियस कितना है, टेन है, तो ये आपका थ्री बाई फाइव ये आंसर आ गया। टेन ए की बात करें तो टेन का फॉर्मूला क्या होता है, लंब बटे आधार होता है, लंब बटे आधार या परपेंडिकुलर अपॉन बेस कह सकते हैं। परपेंडिकुलर कितना है, एट है, ए की बात कर रहे हैं ना इसीलिए ए के सामने वाला परपेंडिकुलर यानी एट, और बेस कितना है, सिक्स है, फोर जा और थ्री जा। That is the right answer of this question. Clear है वाली बात। तो आपके साथ में समझ में आ गया होगा। इस टाइप से कोई क्वेश्चन दे दिया जाता है जिसमें अगर मान लीजिए कोई साइड भी गिवन नहीं है तो आपको साइड निकालनी है पहले ट्रायंगल के हिसाब से और फिर उसके जो भी रेशियोज पूछे हैं उनको निकालना। अब मैं एक क्वेश्चन लेता हूँ एक्सरसाइज का जो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ये क्वेश्चन है sine theta equals to root three by two दिया गया है। अब इसको सॉल्व करने के लिए हमको क्या करना रहेगा कि पहले ट्राइंगल बनाएंगे। साइन थीटा में आप जानते हैं क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है, लाल बट्टे कक्का में लंब बट्टे कर्ण होता है। तो ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज निकालने से पहले आपको ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। अगर मैं इसे थीटा कह रहा हूं तो इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होगा, यानी वो किसकी लेंथ दे रखी है, रूट थ्री। हाइपोटेनियस कितना दे रखा है, टू दे रखा है। अगर मैं इसको ए बी एंड सी कह दूं तो अभी कौन सी साइड छूटी हुई है, एक साइड छूटी हुई है बेस वाली, इसको पहले हम निकालेंगे बाई पाइथागोरस थ्योरम। ए सी का square equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ये कंपटीशन में बहुत पूछे जाते हैं इस टाइप के क्वेश्चन, सीधे सीधे आते हैं। S S C, C H S L हो गया, रेलवे के एग्जाम हो गए, उसमें सीधे सीधे क्वेश्चन इस तरह से पूछ लेते हैं। ए सी का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर हमको फाइंड करना है, बी सी का स्क्वायर रूट थ्री का स्क्वायर। आप जब शुरुआत में इस टाइप के क्वेश्चन दस बीस कर लेंगे तो इसके बाद फिर आप इन सारी चीज़ों को ओरली करेंगे। अभी मैं बताऊंगा कैसे आप ओरली करेंगे। टू का स्क्वायर फोर होता है, रूट थ्री का स्क्वायर रूट हट जाता है, रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, केवल क्या बचेगा, थ्री बचेगा, यानी four minus three equals to A B का स्क्वायर, यानी ए बी की वैल्यू आ गई वन। ए बी की वैल्यू कितनी आ गई वन, फोर में से थ्री जाएगा वन, और वन का स्क्वायर भी वन ही होता है, तो ए बी की वैल्यू आ गई वन, यानी कि ये जो साइड छूटी हुई थी ये आ गई वन। शेष सभी त्रिकोणमितीय अनुपात पूछे हैं, यानी कि कॉस थीटा की वैल्यू पूछी है, टेन थीटा की वैल्यू पूछी है, सेक थीटा की वैल्यू पूछी है और कोसेक थीटा की वैल्यू पूछी है, तो आप निकाल सकते हैं। ठीक है, कॉट थीटा और रह गया, ये कॉट थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। ठीक है, निकाल लीजिए। कॉस थीटा क्या होता है बेटा, आधार बट्टे कर्ण होता है, तो वन बाई टू हो गया इसका आंसर। ऐसे टेन थीटा की बात करेंगे, लंब बटे आधार हो गया, रूट थ्री बाई वन हो गया। सेक थीटा की बात करेंगे, कॉस का उल्टा होता है, कर्ण बटे आधार हो गया, तो टू बाई वन हो गया। इसी तरीके से आपको अपने आप निकालना है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, question number two, sec theta. फॉर्मूले याद होना बहुत जरूरी है। लाल बट्टे कक्का याद है तो वो ठीक है, या उसके अपोजिट याद है तो वो ठीक है। Sine cos tan cot sec, sec आ गया। सेक में कौन होता था, कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार। बना लीजिए आप ट्रायंगल, ट्रायंगल बनाया हमने, कर्ण दे रखा था तेरह का, आधार दे रखा था बारह का। अभी एक क्वेश्चन हमने इस टाइप का किया था। अब देखिए मैं यहाँ आपको निकालना भी सिखाऊंगा, पाइथागोरस थ्योरम से आप डायरेक्ट निकालेंगे। ये हाइपोटेनस है, सेकंड कोई भी साइड निकालनी है तो हाइपोटेनस के स्क्वायर में से घटाना है। हाइपोटेनस का स्क्वायर यानी थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर को घटा देना ट्वेंटी फाइव, उसका रूट कितना आएगा, फाइव आएगा। तो देखिए आपने ओरली निकाल लिया। ऐसे ही आप यहाँ भी निकाल सकते हैं, टू का स्क्वायर फोर, इसका स्क्वायर थ्री, फोर में से थ्री गया वन, वन का अंडर रूट वन। क्लियर है वाली बात? इस तरीके से आप कभी भी ओरली निकाल सकते हैं जब आप ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे। और कुछ की तो आपको साइड रट जाएंगी, कुछ की तो साइड ही रट जाएंगी, जैसे छः आठ दस यानी तेरह बारह पाँच, ये ट्रिक ही होती हैं। थ्री फोर फाइव, ये भी मैं आपको पाइथागोरन ट्रिक बता दूंगा, बहुत सारी होती हैं, वही ज़्यादातर यूज की जाती हैं। क्लियर? <clears throat> Sec theta thirteen by twelve, कर्ण ही हो गया और आधार ही हो गया, लंब हमने निकाल लिया। अब आपको क्या चाहिए, साइन थीटा चाहिए। साइन थीटा चाहिए तो क्या होता है, लंब बटे कर्ण, पाँच बटे तेरह हो गया। ऐसे ही कॉस थीटा चाहिए, कॉस थीटा क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो बारह बटे तेरह हो गया। टेन थीटा चाहिए तो टेन थीटा क्या हो जाएगा, बताओ फटाफट से, टेन थीटा क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार, पाँच बटे बारह हो गया, यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस। इस तरीके से ये क्वेश्चन आप कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आपकी स्क्रीन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर 15 कॉट ए इक्वल्स टू 8, तो साइन ए और सेक ए का मान क्या होगा, इनकी वैल्यू फाइंड करनी है sine A and sec A की। ये क्वेश्चंस आपको trigonometry की एक्सरसाइज में क्लास टेंथ में मिल जाएंगे और 8.1 एक्सरसाइज में आ रहे होंगे, तो आप वहां से ये क्वेश्चंस भी आपके हैंड टू हैंड हो रहे होंगे, ठीक है। 8.1 एक्सरसाइज इसी के साथ कंप्लीट हो जाएगी। तो ध्यान देना है 15 का यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाके क्या होगा, डिवाइड होगा, यानी कि cot A equals to eight upon fifteen हो गया, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना है आपको, जस्ट ट्राइंगल बनाना है, ट्राइंगल बना लीजिए। अब बताइए जरा कॉट में क्या वैल्यू आएगी, लंब बटे कर्ण होगा, क्या होगा, तो साइन कॉस टेन, फिर कॉट, कॉट मतलब आधार बटे लंब, आधार 8 लंब 15, अगर मैं यहाँ ए कह रहा हूँ, ठीक है, ए बी सी, क्लियर है वाली बात। ये अगर ए है तो इसके सामने वाली भुजा लंब होगी, लंब होगी तो उसकी वैल्यू होगी 15, यानी कि ऐसे भी कह सकते हैं कि कॉट ए की वैल्यू क्या होती है, अगर पी बी पी और एच एच बी कहा जाए तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस हो गया 8 और परपेंडिकुलर कितना हो गया, 15 हो गया, क्लियर। अब किसकी वैल्यू चाहिए थी, साइन ए और सेक ए की। अभी एक वैल्यू नहीं है हमारे पास, 15 है, 8 है और ये नहीं है। अब आपको पता है ए सी के लिए स्क्वायर के लिए इन दोनों का स्क्वायर का सम होता है, 15 का स्क्वायर 225 और 8 का स्क्वायर कितना होता है 64, यानी कि 225 और 64 का एडिशन और उसका भी क्या लेना है, रूट लेना है, क्या लेना है, रूट लेना है। तो ये कितना हो जाएगा, 289 हो जाएगा, यानी कि 17 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 17। तो सीधा सीधा निकाल लिया हमने, 17 आ गया। किसकी वैल्यू चाहिए थी, साइन ए की वैल्यू चाहिए थी। साइन ए की वैल्यू क्या होगी, perpendicular upon hypotenuse, sine A perpendicular upon hypotenuse यानी 15 by 17, that is the right answer. Sec A की वैल्यू चाहिए थी, सेक ए की वैल्यू क्या आएगी बताइए, कॉस का उल्टा बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो hypotenuse upon base, hypotenuse upon base, तो हाइपोटेनस कितना है 17 है, बेस कितना है 8 है, that is the right answer of this question. Clear. Next question को देखिए, cot theta equals to seven by eight दे रखा है और इन सब की वैल्यू चाहिए, तो फिर से वही फॉर्मूला बनाएंगे हम, कॉट थीटा इक्वल्स टू, तो बना लीजिए ए बी सी, मैंने इसको थीटा कहा, ये एंगल अगर थीटा है तो इसके सामने वाला क्या कहलाएगा, परपेंडिकुलर कहलाएगा। सेवन बाई एट कॉट के लिए बात कर रहे हैं, टेन टेन का उल्टा कॉट, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस है सेवन और परपेंडिकुलर कौन है, एट है, ये सेवन है ये एट है, अंडर रूट में वैल्यू चाहिए, क्या आएगी बेटा अंडर रूट में वैल्यू, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर और फोर्टी नाइन, सिक्सटी फोर और फोर्टी नाइन कितना होगा, नौ और चार तेरह और छः और चार दस और एक ग्यारह, एक सौ तेरह, रूट में वन वन थ्री। क्लियर। ये किसकी वैल्यू आ गई, हाइपोटेनस की आ गई। साइन थीटा की वैल्यू और कॉस थीटा की वैल्यू चाहिए आपको, तो लगा लीजिए। साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साइन थीटा की वैल्यू हो जाएगी लंब बट्टे कर्ण, यानी कि एट अपॉन अंडर रूट में one one three. Cos theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी कि बेस अपॉन हाइपोटेनियस, यानी कि सेवन अपॉन रूट में वन वन थ्री। इस जगह पर वैल्यू को यूज कर लीजिए, कैलकुलेशन कर लीजिए। कैसे करेंगे सॉल्व इसको, वन प्लस साइन थीटा यानी कि one plus eight upon root में वन वन थ्री, यहाँ one minus eight upon root में वन वन थ्री।
यहाँ भी ऐसे ही सॉल्व कीजिए, one plus seven upon root में one one three, one minus seven upon root में वन वन थ्री, ठीक है। अब ये एक जगह ए प्लस बी है, एक जगह A minus B, A plus B A minus B. आप लोगों ने देखा हुआ है कि A plus B A minus B क्या होता है, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या होता है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, रूट वन वन थ्री का भी स्क्वायर। ऐसे ही नीचे आ जाएगा, कितना आएगा, one square minus seven by root one one three का होल स्क्वायर, ठीक है। सॉल्व कर लेंगे हम, सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये वन वन थ्री, रूट हट जाएगा। ऐसे ही इधर वन माइनस फोर्टी नाइन और अपॉन वन वन थ्री, रूट हट जाएगा केवल। अब इसको भी सॉल्व कर लीजिए, यहाँ कुछ नहीं है, एलसीएम आएगा तो वन वन थ्री आएगा, ऊपर आ गया एलसीएम वन वन थ्री, सॉल्व करेंगे तो इसका इधर multiply one one three minus sixty four, ऐसे ही बेटा इधर करेंगे one one three minus forty nine upon one one three, इससे ये टर्म कट गया। इधर एक सौ तेरह में से चौंसठ घटाएंगे फोर्टी नाइन आएगा, और इधर एक सौ तेरह में से उनचास घटाएंगे सिक्सटी फोर आएगा। Forty nine upon sixty four, that is the right answer of this question. Clear है वाली बात? तो इस तरीके से आपने ये दो क्वेश्चन सॉल्व कर लिए और इसी तरीके से टेंथ क्लास की एक्सरसाइज एट पॉइंट वन भी समाप्त हो जाती है और इसको ठीक कर लेना। ओके, तो ये वाला जो इक्वल साइन आएगा ये यहाँ आ जाएगा, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। चलिए इसी प्रकार Krishna Study Point के साथ बने रहिए और देखते रहिए trigonometry के पार्ट टू थ्री। trigonometry के पार्ट थ्री में हम बताएंगे कि कैसे साइन थर्टी, जीरो और इन सब के मानों को लेके आते हैं और उनके क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। Thank you so much, bye bye.